अब देखो भाई, बीस हज़ार के अंदर लैपटॉप मिलना तो इंडिया में बहुत ही बच्चों जैसा बात हो जाता है। अभी के टाइम में बीस हज़ार रुपया में एक अच्छा फ़ोन भी नहीं मिलता है। अगर आप अच्छे से रिसर्च करके देखते हो तो आपको करीबन पच्चीस से तीस हज़ार रुपया देना पड़ता है, तब जाके एक अच्छा फ़ोन मिलता है जिसके अंदर सारे वो टास्क जो है वो आप कर पाओ। पर क्या हुआ, ये लैपटॉप क्या बीस हज़ार में नहीं मिलेगा? ऑफ कोर्स मिलेगा। आपका जय भाई है और ये उसका ही काम है ढूंढ के निकालने का। तो मैंने भी आज की इस वीडियो में टॉप फाइव ऐसे लैपटॉप्स को ढूंढ के निकाला है जो लोग अफोर्ड नहीं कर पाते इतने सारे पचास हज़ार साठ हज़ार रुपया, उनके लिए ये स्पेशल वीडियो मैं तैयार कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग कमेंट भी करते हैं कि भाई बीस हज़ार तीस हज़ार में अच्छा लैपटॉप ला दो। अप्रैल के फर्स्ट वीक चल रहा है और इस महीने में बीस हज़ार के अंदर मिलने वाले टॉप फाइव ऐसे लैपटॉप्स के बारे में बताऊंगा। कौन से कौन से लैपटॉप्स है, वीडियो में अंत तक बने रहो, सब कुछ पता चल जाएगा। एंड अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो, जरूर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हमारे चैनल के अंदर ऐसे ही लैपटॉप रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलते रहते हैं। सो, बहुत सारे लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। देखो अभी के टाइम पे बीस हज़ार रुपया में सच में लैपटॉप खरीदना बहुत दिक्कत वाली बात है। तो ऐसे में ना बहुत सारे लोग क्रोम बुक भी खरीदते हैं। लैपटॉप मतलब बीस हज़ार में बहुत कम ही देखने को मिलता है, ऐसे है कि विंडोज सॉफ्टवेयर के साथ आते हैं। तो क्रोम बुक मैंने आज की वीडियो में एक ऐड किया है जो कि वैल्यू फॉर मनी है, बीस हज़ार के अंदर में मिलने वाला और उसके अंदर बेस्ट बेस्ट चीज़ें हैं, इसीलिए मैंने ऐड किया। Don't worry, Chrome book भी आप बाई कर सकते हो, ये भी बिल्कुल ही लैपटॉप है, बस उसका ओ एस अलग है। इसका फ़ायदा यह है कि आप अपने फ़ोन के साथ कनेक्ट करके बड़े स्मूथली चला सकते हो। विंडोज़ में ना बहुत सारा लफड़ा होता है, खैर उसके बारे में बाद में जाके बात करेंगे। बात करते हैं नंबर पाँच में मिलने वाले लैपटॉप के बारे में। सबसे पहले तो देखो, अगर आपका बजट बहुत ही ज़्यादा कम है, आप बीस हज़ार भी नहीं अफोर्ड कर पा रहे हो, उसके लिए भी आपके पास मैंने मौका रखा है। आपके पास अगर अठारह हज़ार रुपया है, आप अठारह हज़ार रुपया में भी इस लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो। ये लैपटॉप आता है लेनोवो की तरफ से आने वाला, लेनोवो का E forty one fifty five A thirty fifty U वाले प्रोसेसर के साथ आपको देखने को मिल जाएगा। ये एक ए पी यू है, ठीक है, और इसके अंदर इंटीग्रेटेड आपको रेडियॉन ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। सो डेली टास्क में बहुत ही अच्छी तरीके से काम करेगा। ऑफकोर्स डुअल कोर आपको ए पी यू देखने को मिलता है, सो इसका परफॉर्मेंस भी आपको बहुत सही देखने को मिल जाएगा। अब इसके अंदर तो बहुत सारे खास खास बातें हैं। पहली तो बात ये वाला जो प्रोसेसर है ये आपको up to three point two gigahertz तक मैक्सिमम क्लॉक स्पीड दे देगा। भाई ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है और इसको ज़रूर चेकआउट करना इस प्राइस रेंज के हिसाब से। एंड सेकंड बात यह है कि इसका जो रैम है ये चौबीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का हायर फ्रिक्वेंसी वाला रैम है। सो बहुत ज़्यादा फास्ट एक्सपीरियंस आपको प्रोसेसिंग में देखने को मिलेगा, लैग हैंग बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलेंगे अगर आप इस प्रोसेसर की तरफ जाते हो। अब स्टोरेज के अंदर जैसे कि बताया हार्ड ड्राइव का इस्तेमाल किया गया है, एक वन टी बी का हार्ड ड्राइव आपको मिलता है। अब देखो बहुत सारे लोग बताएंगे कि भाई हमें एस एस डी का ज़रूरत है, तो देखो हार्ड ड्राइव इस प्राइस के अंदर अठारह हज़ार रुपया में मैं बताऊँगा ठीक है, बट एस एस डी अगर लेना है तो आपको दो हज़ार रुपया और ज़्यादा पे करना पड़ेगा।
इसके लिए हमें और भी ऑप्शंस दिए हैं, आप आगे देखते रहो। इस वाले लैपटॉप के अंदर आपको पैंतालीस वाट तक का एक फास्ट चार्जर देखने को मिल रहा है, जो कि प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी बात है। साथ ही साथ ग्यारह टू टेन आवर्स तक के बैटरी बैकअप के साथ आता है। फुल साइज कीबोर्ड है, चौदह इंच का एच डी स्क्रीन देखने को मिल जाएगा, जो कि टू ट्वेंटी नीट्स के ब्राइटनेस के साथ आता है, ठीक है। साथ ही साथ एंटी ग्लेयर स्क्रीन है, देख सकते हो, दिखने में बहुत अच्छी है। एंड लेनोवो के डिस्प्लेज ऑलरेडी अच्छे होते हैं। आपको फुल साइज कीबोर्ड देखने को मिल जाएगा। ओवरऑल प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ अमेजॉन के अंदर मिलेगा सत्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया के आसपास में। आप सत्रह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया में इतने सारे चीज़ जो है वो आपको मिल रहे हैं एंड डेफिनेटली आप इसको कंसीडर कर सकते हो। बहुत ही ग्रेट लैपटॉप है। अगर आपका बजट अठारह हज़ार है तभी इसको चेकआउट करना। नंबर चार पे मैंने जिस लैपटॉप को रखा है ये क्रोमबुक है। ये मैंने रखने का एक ही रीज़न है, जैसे कि पता है इसके अंदर बहुत सारे खास खास चीज़ें देखने को मिलता है। ये जो लैपटॉप है ये अगेन लेनोवो की तरफ से आने वाला लेनोवो का IdeaPad Slim three series का क्रोमबुक आपको देखने को मिल जाता है। अब इसके अंदर इतने इतने खास चीज़ें मैं आपको क्या ही बताऊँ। सबसे पहले तो बताओ अमेजॉन के अंदर इसका प्राइसिंग आपको सिर्फ और सिर्फ उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये के आसपास में देखने को मिल जाता है। सो अगर आप में से कोई बीस हज़ार के अंदर बेहतरीन एक लैपटॉप ढूंढ रहे हो, आपको बेहतरीन डिस्प्ले चाहिए, बेजललेस डिस्प्ले चाहिए, I P S display चाहिए, तो डेफिनेटली इसको आप लोग चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको मिलता है फोर्टीन इंच का एक full H D I P S touch screen वाला डिस्प्ले, जहां पे आपको एंटी ग्लेयर टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगा, जहां पे ब्राइटनेस जो है वो आपको टू फिफ्टी नीट्स का देखने को मिल जाता है, कलर गैमुट का सपोर्ट देखने को मिलेगा एंड बेसिस भाई बहुत ही कम देखने को मिलता है। आप देखो भाई ये जो डिस्प्ले है ना फुल एच डी है, ठीक है, एंड I P S display है। अब देखो भाई पचास साठ हज़ार के लैपटॉप में I P S display दिया जाता है, सो इसमें भी आपको मिल रहा है। इस चीज़ को ध्यान रखना, आपको बहुत ही बेहतरीन लुक। और I P S में क्या होता है ना, कलर्स एक्यूरेट दिखाते हैं जो कि नॉर्मल पैनल में नहीं दिखते हैं। सो इसके लिए अगर मतलब काम करना चाहते हो आप, कलर ग्रेडिंग वगैरह थोड़ा बहुत करना चाहते हो तो आप इसको डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। इंटेल का Celeron N four zero two zero processor. अब ये जो प्रोसेसर है ये एक डुअल कोर प्रोसेसर है एंड यहाँ पे आपको जो इंटेल का यू एच डी ग्राफिक्स है वो भी देखने को मिल जाता है। ओवरऑल अगर देखा जाए इसका क्लॉक स्पीड भी बहुत अच्छा है एंड बेसिक जितने भी लैपटॉप्स आते हैं तीस हज़ार के अंदर में, बीस से लेकर तीस हज़ार के अंदर में यही प्रोसेसर मिलता है। सो डेफिनेटली आप इसको चेकआउट कर सकते हो। अब इसके अंदर आपको क्रोम ओ एस देखने को मिल जाता है। क्रोम ओ एस का मतलब यह है कि आप एक दूसरे ओ एस पे इसको चलाओगे जो कि आपको मोबाइल टाइप का फीलिंग देगा। मतलब ऐसी बात है कि आप प्ले स्टोर के सारे ऐप्स इसके अंदर लगा सकते हो, है ना, अपने मोबाइल के साथ इसको साइमल्टेनियसली चला सकते हो। मोबाइल में जो चलाओगे, स्क्रीन टच करोगे, ऑन करोगे, ऑफ करोगे, उसमें भी स्क्रीन टच है लैपटॉप के अंदर। मोबाइल लैपटॉप को अच्छी तरीके से आप कनेक्टेड कर सकते हो इस लैपटॉप को यूज करके। बाकी टेन आवर्स तक के बैटरी के साथ आपको ये लैपटॉप देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो कीबोर्ड है वो भी आपको फुल साइज तक का देखने को मिल जाता है। ओवरऑल यहाँ पे आपको सिक्योरिटी भी बहुत अच्छा देखने को मिल जाता है, जो कि क्रोमबुक का Google H one security chip के साथ आता है। इसके लिए आपको सिक्योरिटी भी बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली आप इस वाले लैपटॉप को चेकआउट कर सकते हो। लेनोवो की तरफ से वन ईयर के वारंटी के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया में अमेजॉन पे देखने को मिल रहा है। वैसे इन सारे लैपटॉप्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, कहीं जाके ढूंढने का जरूरत नहीं है। टाइम वेस्ट क्यों करोगे, वहां से ही क्लिक करके आप बाई कर सकते हो।
एंड अभी हम लोग बात करेंगे नंबर थ्री में मिलने वाले लैपटॉप के बारे में। बहुत सारे लोग बताएंगे हमें लेनोवो नहीं चाहिए, हमें दूसरा कंपनी दो। बीस हज़ार के अंदर में भी आप दूसरा कंपनी ढूंढ रहे हो, चलो मैं ढूंढ के निकाल देता हूँ। एसूस की तरफ से आने वाला ये लैपटॉप जो है ये आप चेकआउट कर सकते हो, जो कि बीस हज़ार के अंदर में मिलता है। जी हाँ, एसूस का ई बुक ट्वेल्व ये लैपटॉप आपको अठारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया में देखने को मिल जाता है, वही नौ सौ नब्बे अस्सी इसके आसपास में देखने को मिल जाता है। इसको मैंने क्यों रखा इस लिस्ट के अंदर मैं आपको बताता हूँ अभी। यहाँ पर भी वही सेम प्रोसेसर इंटेल का Celeron eight four zero two zero dual core processor देखने को मिलता है। Up to two point eight gigahertz तक का maximum clock speed, U H D graphics वगैरह है, तो आप डेली टास्क आराम से तो निकाल सकते हो। बट यहाँ पर भी आपको चार जी बी का रैम देखने को मिल जाता है। ये जो रैम है ये चौबीस सौ मेगाहर्ट्ज़ का रैम है, थोड़ा सा हायर फ्रीक्वेंसी का रैम है, इस चीज़ को ध्यान रखना। बाकी इस लैपटॉप के अंदर आपको सिक्सटी फोर जी बी का ई एम एम सी storage भी देखने को मिल जाता है। सबसे बड़ी बात, इस लैपटॉप के अंदर आपको विंडोज इलेवन का सपोर्ट देखने को मिलता है, office home student two thousand nineteen का देखने को मिलता है। अब विंडोज इलेवन आपको मिल रहा है भाई बीस हज़ार के अंदर, और क्या चाहिए। तो इस लैपटॉप को सबसे ज़्यादा मतलब मेन रीजन लेने का बना देता है यही चीज़। बाकी देखिए इलेवन पॉइंट सिक्स इंच का एक एच डी स्क्रीन आपको देखने को मिल जाएगा, जिसमें कलर्स बहुत अच्छे मिलेंगे, एंटी ग्लेयर मिलेगा एंड साथ ही साथ बेजल जो है वो भी कम देखने को मिल जाएंगे। इस लैपटॉप के अंदर WiFi five and Bluetooth four point two का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा। Up to ten to eleven hours तक का बैटरी बैकअप देखने को मिल जाएगा। सो ये भी बहुत अच्छी चीज़ है। बाय the way यहाँ पर जो ट्रैक पैड आपको मिलता है ना, वहाँ पर आपको एक्स्ट्रा ट्रैकिंग देखने को मिल जाता है। नम पैड का कुछ अक्षर वगैरह लिखा है ट्रैक पैड में, अनोखा टेक्नोलॉजी है जो कि एसूस वाले देते हैं। इस लैपटॉप के अंदर ये आपको देखने को मिल जाएगा। वैसे प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो आपको अठारह हज़ार नौ सौ अस्सी रुपया के आसपास में अमेजोन पे देखने को मिलता है। डेफिनेटली बाई कर सकते हो क्योंकि इसके साथ आपको विंडोज इलेवन का सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अब देखो नंबर दो पे जिस लैपटॉप को मैंने रखा उसको रखने के मल्टीपल रीजंस है। बहुत सारे लोग बताएंगे भाई हमें अच्छा सा स्टोरेज चाहिए, हमें एक अच्छा एस एस डी चाहिए, ऊपर से हमें बड़ा लैपटॉप चाहिए, थोड़ा सा बड़ा साइज का, डिस्प्ले और भी अच्छा चाहिए। आपको ये सारे अगर नीड्स है तो डेफिनेटली नंबर दो में आने वाले इस ऑलराउंडर लैपटॉप को देख सकते हो। ये लैपटॉप आपको लेनोवो की तरफ से देखने को मिल जाएगा। लेनोवो का V fourteen I G L series के अंदर आता है। भाई इसके अंदर भी वही सेम प्रोसेसर है, वही इंटेल का Celeron eight four zero two zero, two core two thread and यहाँ पे मैक्सिमम जो क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट एट गीगाहर्ट्ज़ तक का देखने को मिलता है। इंटेल के यू एच डी ग्राफिक्स के साथ ये लैपटॉप आता है। इसका जो परफॉर्मेंस है वही आपको सिमिलर टाइप के ही देखने को मिल जाएंगे। बाकी इसके अंदर जो आपको रैम दिया गया है ये चार जी बी का रैम है। ये जो रैम है ये टू ट्रिपल सिक्स मेगाहर्ट्ज़ में रन करता है, पिछले वाले लैपटॉप से बहुत बेहतरीन रैम है। एंड इसके अंदर आप आठ जी बी तक रैम को एक्सपांड कर सकते हो, अलग से रैम फ्यूचर में अगर जरूरत पड़ा आप लगा सकते हो। सो, इस चीज़ को ध्यान रखना, D D R four RAM है and two triple six higher frequency में रन करता है। बाकी इसके अंदर सबसे बड़ी खास जो चीज़ है इसको नंबर दो पे रखने का वो है दो सौ छप्पन जी बी के एस एस डी आपको इसके अंदर मिलता है, जो कि पिछले वाले कोई भी लैपटॉप में देखने को नहीं मिलता है इस प्राइस के अंदर। दो सौ छप्पन जी बी के एस एस डी मेरे ख्याल से बहुत ही बेहतरीन है इस प्राइस के साथ, अगर आपको मिलता है ज़रूर कंसिडर करना चाहिए।
इसके अंदर और एक भी खास फीचर है जो कि डुअल बैंड वाईफाई का सपोर्ट है। अगर आपके घर में डुअल बैंड राउटर है तो आप इस लैपटॉप को अगर कनेक्ट करोगे तो आपको इंटरनेट स्पीड जो है वो डबल स्पीड में देखने को मिल जाएगा। बाकी देखो सबसे बड़ी खास चीज मेरे को ये लगा इस लैपटॉप का, ये लैपटॉप आपको up to ten to twelve hours तक का बैटरी बैकअप तो दे देता है। एंड यहाँ पर आपको फोर्टी फाइव वाट आवर का एक बैटरी चार्जर भी देखने को मिल जाता है बॉक्स के अंदर, वो तो सही बात है। लेकिन आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर इसके अंदर देखने को मिल रहा है। भाई बीस हज़ार के अंदर में फिंगरप्रिंट स्कैनर लेनोवो वाले ही ऐसा कर सकते हैं। अगर आपको फिंगरप्रिंट का ज़रूरत है, आप थोड़ा लेटेस्ट मॉडल पे जाना चाहते हो, आप इसको चेकआउट कर सकते हो। बाकी ये डॉस वो इसके साथ आता है। डॉस जो है सभी लोगों को पता है, आपको विंडोज़ इंस्टॉल करना पड़ेगा खरीदने के बाद। बहुत ही ईजिली काम है, आप यूट्यूब में कोई भी वीडियो देखो सीख जाओगे। डाउनलोड करो, विंडोज़ को इंस्टॉल करो, आराम से आप चला सकते हो इस लैपटॉप को। प्राइसिंग के बारे में बात की जाए तो ये लैपटॉप आपको अमेजोन पर मिलेगा सिर्फ और सिर्फ उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे रुपया के आसपास में। सो बीस हज़ार रुपया में ग्रेट डील है, ज़रूर इसको चेकआउट कर सकते हो, लिंक इन डिस्क्रिप्शन बिलो। अब नंबर वन पे मैंने जिस लैपटॉप को रखा है ये इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला इन्फिनिक्स का इनबुक एक्स वन नियो वाला लैपटॉप है। ये लैपटॉप थोड़ा सा ज़्यादा महंगे प्राइस में देखने को मिलता है आपको, वही इक्कीस हज़ार के आसपास में ये लैपटॉप आपको अमेजोन पर देखने को मिल जाएगा। आप देखो भाई एक हज़ार रुपया ज़्यादा तो आप अफोर्ड कर ही सकते हो, बीस हज़ार रुपया दे रहे हो तो एक हज़ार रुपया ज़्यादा देखिए अच्छा चीज़ लेना क्या सही नहीं होगा? आप कमेंट करके ज़रूर बताना। खैर इसको मैंने एक नंबर पे क्यों रखा मैं अभी बता रहा हूँ। इस लैपटॉप के अंदर जो जो चीज़ें मिलता है ना, कोई भी लैपटॉप में आपको नहीं मिलता है। जो प्रोसेसर है ये इंटेल का Celeron N five one double zero quad core processor मिलता है। पिछले वाले जितने भी लैपटॉप्स बताए सारे के सारे डुअल कोर थे, ये क्वाड कोर है। सो कोर्स ज़्यादा मिलता है तो परफॉर्मेंस मक्खन की तरह मिलेगा। बाकी इंटेल का यू एच डी ग्राफिक्स भी देखने को मिलता है। कोई भी काम करो बड़े आराम से आप चला सकते हो। इसका जो बॉडी है बहुत ही पतला है, प्रीमियम एल्यूमिनियम फिनिश के साथ आता है। तीन चार कलर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। भाई पिछले वाले चारों लैपटॉप में कलर भाई कोई भी नहीं मिलता है उतना अच्छा, बट इसके अंदर कलर्स आप कस्टमाइज करके ले सकते हो। ये लैपटॉप आता है फोर जी बी रैम के साथ एंड साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये लैपटॉप आपको फोर्टीन इंच के full H D I P S screen के साथ देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। हंड्रेड परसेंट का एस आर जी बी देखने को मिल जाएगा एंड थ्री हंड्रेड निट्स का मैक्सिमम ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगा। इस लैपटॉप के अंदर जो कलर गैमूथ है वो बहुत अच्छा है, आपको एंटी ग्लेयर मिल रहा है, I P S मिल रहा है, पूरा स्क्रीन बेजिल लेस है आप देख सकते हो एंड बहुत ही बेहतरीन डिस्प्ले इसके अंदर प्रोवाइड किया गया है। बाकी इसके अंदर आपको टाइप सी फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। फोर्टी फाइव वाट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर देखने को मिल जाता है, जो कि अपने लैपटॉप को बहुत ही फास्ट चार्ज कर देगा। विंडोज इलेवन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ यहाँ पे आपको बैकलिट कीबोर्ड भी देखने को मिल जाता है। भाई इतने कम प्राइस में रातों में काम करोगे तो बैकलिट जो लाइट है कीबोर्ड में देखने को मिलेगा, आपको देखने में सुविधा होगा। बहुत ऐसे लैपटॉप्स है जैसे भी चार बाकी बताया ना, उनमें आपको बैकलिट कीबोर्ड नहीं मिलते हैं जो कि इस लैपटॉप में मिलते हैं। बट देखो इसके अंदर फोर जी बी का रैम है, वन ट्वेंटी एट जी बी का P C I gen three series का M dot two N V M E S S D भी देखने को मिलता है। एंड इसके रैम को आप अपग्रेड भी कर सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं नहीं कर सकते हो। बट देखो बहुत सारे लोग ऐसे हैं इन्फिनिक्स कैसा ब्रांड है पूछते हैं, अच्छा है कि बुरा है। मैं बताऊंगा अगर आपको एक लॉन्ग टर्म यूजेज के लिए लैपटॉप चाहिए तो आप नंबर दो, नंबर तीन एंड बाकी के दो को भी चेकआउट कर सकते हो। बट मैं बताऊंगा अगर आपको एक ट्रस्टेड ब्रांड चाहिए, लेनोवो चाहिए, आपको एसूस चाहिए, तो आप बाकी के लैपटॉप्स को ज़रूर देखना। एंड डेफिनेटली इन्फिनिक्स वाले इस लैपटॉप को भी ले सकते हो। ब्रांड जिसको चाहिए वो लोग बाकी के चार ले सकते हो एंड जिनको एक लेटेस्ट ट्रेंडी लैपटॉप चाहिए वो नंबर वन पर जा सकते हो। ये पांचों लैपटॉप्स अभी बीस हज़ार के अंदर में मिलने वाले टॉप फाइव लैपटॉप्स है। तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर बताना, कमेंट कर देना। एंड मैं अगले महीने मिलता हूँ बीस हज़ार के लेटेस्ट लैपटॉप्स लेके बहुत जल्दी, क्योंकि हर महीने जो स्टॉक है ना वो इंक्रीज डिक्रीज होता रहता है। Tata bye bye.